कुछ वर्ष पहले समुद्र के किनारे बसे साउथ अफ्रीका की राजधानी केप टाउन में टेप वाटर आना बंद हो गया। शहर में त्राही त्राही मच गई थी। एक बहुत बड़ी आबादी शहर छोड़ गई थी। वजह जानकर आप आश्चर्य में पड़ जाएंगे। केप टाउन की जमीन का 90% सीमेंटेड सड़कों व फर्शों से ढक गया था। नतीजा जल सोखने के लिए कच्ची जमीन ही नहीं बची थी। ये थी विकास व खूबसूरती के नाम विनाश की सच्ची कहानी। हमारे यहाँ काफी पहले ऐसी घटनाओं से बचने हेतु एक स्कीम लागू की गई थी, नाम था मनरेगा। ये भविष्य की लाइफ सेविंग स्कीम थी जिससे भूजल की समस्या से निदान मिलना था। साथ ही गांव में गरीब अनपढ़ नौजवानों को रोजगार देने का उद्देश्य भी था। सौ दिन के रोजगार की गारंटी भी दी गई थी। इस स्कीम के अंतर्गत अनेकों योजनाओं के साथ हर गांव में गड्ढे या छोटी झील खोदने का प्लान था, जिससे बरसात के पानी को वहीं रोकना था। ऐसा करने से भूगर्भ जल स्तर नीचे जाने से रोका जाना था। सत्ता बदलते ही इस स्कीम को गड्ढा खोदने की स्कीम कहा गया था। लेकिन शायद सत्ता पक्ष को अब समझ में आ गया कि ये देश के ग्रामीण व शहरी क्षेत्रों की जिंदगी बचाने का अभियान है। इसे अब एक नया नाम अमृत महोत्सव दिया गया है। अतः जिलों में भूगर्भ जल स्तर बढ़ाने के लिए काम शुरू कर दिया गया है। बारिश के पानी की बर्बादी रोकने की कवायद हो रही है। इसके लिए कच्चे नालों, तालाबों, नदी की पानी की क्षमता बढ़ाने पर जोर है। ग्रामीणों को जल की बर्बादी रोकने के लिए water harvesting system लगवाने के लिए जागरूक किया जा रहा। प्रशासन का घरेलू पानी समेत बारिश के जल की बर्बादी रोकना प्राथमिकता है। अभियान गांव, कस्बों व शहरों में चल रहा है। बरसाती पानी रोकने के सामान्य गुर बताए जा रहे हैं। बारिश के पानी की बर्बादी रोकने के लिए Rain water harvesting system लगाने पर काम हो रहा। Water harvesting system में बरसाती पानी जमीन के नीचे पहुंचाया जाता है।
इसके लिए 10-15 मीटर गहराई पर पाइप डाले जाते हैं। ग्रामीणों से मकानों की कच्ची छत को पक्का करने की सलाह दी जा रही। सोख पिट अर्थात पानी सोखने वाले गड्ढे बन रहे हैं। रसोई तथा स्नानगृह के पानी को ग्रे वाटर सॉल्यूशन कहा जाता है। गांवों में बड़ी मात्रा में रसोई व बाथरूम का पानी नालियों में बहकर बर्बाद हो जाता है। रास्तों में कीचड़ हो जाती है। प्रशासन का ध्यान ग्रे वाटर सॉल्यूशन को रोकने पर केंद्रित है। आपको सुनकर ताज्जुब होगा कि आज से पाँच हजार साल पहले सिंधु घाटी सभ्यता में ये सब योजनाएं लागू थी।
अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करना न भूलें, सब्सक्राइब कर दें व साथ में लगी घंटी अवश्य दबाएं।